हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे टमाटर की खट्टी मीठी और चटपटी चटनी, जिसे हम सब्जी की तरह भी खा सकते हैं और ये बहुत टेस्टी होती है। ये बहुत जल्दी बन जाती है और इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है। और देखिए, जो घर में ही अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स हैं उनसे ये हमारी चटनी बन जाएगी। और इसके लिए ये मैंने 2 मीडियम साइज की प्याज ली है और ये हमने 8 टमाटर लिए हैं। ये भी देखिए मीडियम साइज के टमाटर हैं। इससे अलग हमने ली है ये 1/3 कप चीनी, 1 टीस्पून नमक। ये चीनी और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये राई ली है मैंने 1 टीस्पून, 2 हरी मिर्च, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च है। ये थोड़ा सा हमारी सब्जी को कलर भी आ जाए उसके लिए हमने ली है। और ये लिए हैं हमने Curry Leaves. और अब हम अपनी recipe शुरू करते हैं। उसके लिए पहले हम क्या करेंगे, प्याज को अच्छे से छील लेंगे धोकर और इनको बारीक बारीक हम काट लेंगे। और टमाटर को अच्छे से धोकर हम काट कर ग्राइंडर में पीस लेते हैं। तो चलिए पहले हम इतना काम कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, प्याज को हमने देखिए बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है, ये देखिए। और टमाटर को भी हमने अच्छे से पीस लिया है। बहुत फाइन इसको नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा रहेगा तो चलेगा, बट ये है कि मोटे मोटे पीसेस टमाटर के नहीं होने चाहिए। और ये मिर्ची को भी हमने स्लिट कर लिया है। तो चलिए अब हम आगे की तैयारी करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, टमाटर की चटनी बनाने के लिए हमने ये कढ़ाई को गैस पर रख लिया है और इसमें 2 टेबल स्पून ऑयल लिया है। और ये कढ़ाई और ये तेल हमारा गर्म हो चुका है। और इसमें अब हम डालेंगे जो हमने राई ली है इसको डाल देंगे और राई को पॉपअप होने देते हैं हम। और ये Currypata हम इसमें डाल देंगे। देखिए Currypata डालते हुए थोड़ा ध्यान रखें, थोड़ा सा दूर से डालें। यहाँ पर गैस हम थोड़ी सी मीडियम फ्लेम पर कर लेंगे और इसी में हम डाल देंगे ये हरी मिर्ची। और अब हम इसमें डाल देते हैं प्याज। देखिए हरी मिर्ची डालते हुए, क्योंकि उसके बीज उछल उछल के आते हैं, थोड़ा सा आप दूर से डालें और उसको 10 सेकेंड के लिए भून लें। और उसके बाद ये हमने प्याज डाल दिया है। यहाँ हम गैस को वापस से फुल फ्लेम पर कर लेंगे और ये जो हमारी प्याज है इसको थोड़ा सा पिंक होने तक भून लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, ये हल्का सा इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है, ये लगभग पिंक हो गई है। और इसमें अब मैं डालूंगी ये कश्मीरी लाल मिर्च। देखिए कश्मीरी लाल मिर्च जो होती है वो तीखी नहीं होती है, इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि हमने इसमें ऑलरेडी ग्रीन चिलीज डाले हैं। तो हमें ये देखना है कि बहुत ज़्यादा ये हमारा तीखा भी ना हो जाए। और अगर आप तीखा खा लेते हैं तो आप नॉर्मल मिर्च भी ले सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने टमाटर पीस कर लिए हैं, ये डाल देंगे। और ये जो नमक लिया है हमने, नमक भी इसमें डाल देंगे और इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपका मन ना करे कुछ खाना बनाने का तो आप इस चटनी को फटाफट बना सकते हैं। ये 5 से 6 मिनट में बनकर बिल्कुल तैयार हो जाती है। ये देखिए, अब इस समय हम ये शुगर डाल देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये शुगर हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। देखिए, अगर आप शुगर नहीं खाते हैं या उसको अवॉइड करते हैं तो आप उसकी जगह गुड़ या जैगरी उसको यूज़ कर सकते हैं, गुड़ को ग्रेट करके, या फिर जैगरी पाउडर भी आता है, आप उसको डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये बच्चों को बहुत टेस्टी लगती है और आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ या राइस के साथ या फिर सिर्फ चटनी की तरह भी खा सकते हैं। तो ये हमारी शुगर मिक्स हो चुकी है और यहाँ हम इसे 1 से 2 मिनट के लिए थोड़ा बॉईल होने देंगे ढककर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से बॉईल हो गई है और ये देखिए, और ये हमारी टमाटर की खट्टी मीठी चटनी बनकर तैयार है। और यहाँ हम गैस को बंद कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी टमाटर की खट्टी मीठी चटनी बनकर तैयार है और हमने इसको गार्निश कर लिया है हरी मिर्च से। और इसको जो हम सर्व करेंगे वो थोड़े से ये जो 0 नंबर के सेब होते हैं उनको डालकर करेंगे। और गार्निशिंग के लिए हम एक ये Currypata भी इसमें लगा देंगे, ये देखिए। और अब हम इसको सर्व करेंगे। देखिए लग रही है ना ये बिल्कुल टेम्पटिंग, तो आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। आप यकीन मानिए आपको ये बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.